हेलो डियर पेरेंट्स, आज मैं आपके बच्चों के लिए लेकर के आई हूँ eraser painting एक्टिविटी। इसके लिए हमें चाहिए white sheet, poster colour, cotton bud, eraser and colourful papers और ऑफ कोर्स आपका सहयोग। तो इसके लिए आपको स्क्वायर शेप का कोई भी कलर का पेपर लेना है, उसे कट करके आप इस तरीके से बच्चों के लिए चिपका करके देंगे। नीचे की तरफ हम ट्रायंगल शेप का पेपर कट करके लगाएंगे। ये देखिए, ये ट्रायंगल शेप का एक पेपर है। मैंने लाइट कलर ही यूज़ किया है ताकि इसके ऊपर कलर्स दिख सकें। तो ये देखिए, ये आप पेस्ट करके बच्चों को देंगे। इसके बाद हमने eraser लेना है, यानी कि बच्चों को eraser लेना है और पोस्टर कलर में इस तरह से डिप करना है और एक रफ पेपर पे एक बार प्रिंट कर लेना है और फिर धीरे-धीरे इसको kite के ऊपर प्रिंट करते जाना है, कुछ इस तरह से। ये काम आप बच्चों को करने देंगे। उनको ये बोलना है कि आपको इस kite के बाहर प्रिंट नहीं करें, इसके अंदर ही प्रिंट करना है। अगर वो थोड़ा ऊपर नीचे करते हैं तो ये उन्हें करने देना है, क्योंकि इस एक्टिविटी का मेन जो पर्पस है वो है fine motor skills को डेवलप करना, ताकि बच्चे, अ, किसी भी चीज़ को पकड़ सकें, उनको पेंसिल को पकड़ने में इजी रहे। जैसे ये जब ये eraser को होल्ड करेंगे तो इनके फिंगर मसल्स डेवलप होंगे, उसको प्रेस करेंगे, इस सबसे इनके फिंगर्स की एक्सरसाइज होगी। तो परफेक्शन पे न जाइएगा बच्चों के, वो जिस तरीके से भी करते हैं उन्हें करने दीजिएगा, लेकिन उन्हें ये इंस्ट्रक्शंस देते रहना कि आउटलाइन से बाहर न जाएं। ये देखिए, eraser painting हो चुका है। अब मैंने थोड़ी जो जगह बच रही है वहाँ पे हम cotton bud से डॉट्स इस तरीके से लगा देंगे। ये हो गई हमारी kite रेडी। आप चाहें पेरेंट्स तो इसको आउटलाइन से भी इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ मैंने ब्लैक स्केच पेन से आउटलाइन की है, आप चाहें तो ये स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए, मकर संक्रांति के ओकेजन पर एक kite हमारी रेडी हो गई है। तो बच्चों, अब आपकी बारी।